गोवा विश्व भर के परियाटकों का पसंद दीदा भारतिय परियाटन आज विकास के एक नए गेटवे का अनावरन होने जा रहा है जो पूरे विश्व का गोवा में स्वागत करते हुए राज की बरती महत्व कांग्शाओं को पूरा करेगा छै वर्ष पूर्व भारत के दूर दर्शी प्रधान मंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी ने गोवा के नए ग्रीन फिल्ड इंटरनाशनल एरपोर्ट की आधार शिला रखी थी मोपान न्यू ग्रिन फिल्ड फिल्ड है आरम हो रहा है आज मुझे संतोज है कि अटल विहरी बाजपाई जी ने जो बाता किया था आज मुझे उसको पूरा करने खाउसर जलना गोवा के इस वपन को साकार करते हुए माननिय प्रधान मंत्री जी आज न्यू गोवा अंतराश्ट्रे हवाय अड़ेका उद्खाटन का राज्य की परियाथन व्यवस्था को एक नई गती प्रदान कर रहे हैं कि यह व्यवस्था विक्सित होने से तीन गुना लोग करीब करीब पचास लाख लोग आना शूर कर देंगे अब तल्पुरा कर सकते हैं तुरिजम कितना बढ़ेगा और गोवा का टुरिजम बढ़ना मतलब हिंदुस्तान के टुरिजम सेक्टर को एक नई तांकत देने वाला यह सबसे सावर्थवान जगा है गोवा सरकार और जीमर ग्रूप के बीच पब्लिक प्राइविट पार्टनर्शिप मॉडल के मध्यम से विक्सित न्यू गोवा इंटरनाशनल एरपोर्ट राजे के विमानन परी द्रिश्य को बदलने के लिए तयार है 2132 एकड में फैले न्यू गोवा इंटरनाशनल एरपोर्ट का निर्मान सुरक्षा प्रोद्योगी की सतत्विकास के आधार पर किया गया है जो सैलानियों के यात्रा अनुभावों को बहतर बनाते हुए प्रथम चरण से ही हर वर्ष करीब 44 लाख यात्रियों को अपनी सेवाए प्रदान करेगा इस हवायटे का रनवे 3.5 किलोमीटर लंबा और 60 मीटर चौड़ा है जो A380 जैसे जम्बो एरक्राफ्ट के लिए भी उप्यूग्त है यहां का द्याधुनिक बैगेज हैंडलिंग सिस्टम 4000 बैग प्रती घंटे सम्हालने में सक्षम है इसका एरसाइड इंफ्रस्ट्रक्चर प्रती दिन 200 उड़ानों का संचालन कर सकता है और अपने व्यस्ततम समय में यह एरपोर्ट 3200 यात्री प्रती घंटे की प्रबंधन शमता से कार्य कर सकता है स्थानी अकला और संस्कृति को उसके पून वैभव में दर्शाता ये हवा यड़ा गोवा की जीवांतता का प्रती बिम्ब है कई प्रकार के तक्नीकी, जमीनी, मौसमी और कोविड संबंधी चुनोतियों के बावजूद निर्मित ये हवा यड़ा उन सभी श्रमिकों, इंजिनियरों वह सहयोगियों को एक श्रत धंजली है जिन्होंने इस सपने को सच में बदलने के लिए पूरे तन मैता से काम किया इसका इंफ्रस्ट्रक्चर स्केलिबल भी है, जिसे भविश्य में यास्त्रियों की आवशक्ताओं में बढ़खोतरी के अनुरूब निर्मित किया गया है ये हवायड़ा माननिय प्रधान मंत्री जी के आत्म निर्भर भारत के संकल्प को सुद्रता से अपनाते हुए गोवासियों के आर्थिक विकास में महत्वपून योगडां देगा नई संभावनाओं और अफसरों को जन देकर न्यू गोवा इंटरनाशनल एइपोर्ट राज्य भर में प्रगती का अग्रदूत साबित होगा ये हवायड़ा राज्य की विभिन सरकारी जन्सियों के आपसी से योग और साजेदारी का एकुत कृष्ट उदाहरण है जिन्होंने गोवा के कर्मठ मुख्य मंत्री डॉक्तर प्रमोद सावंत के नित्रित्व में हर कदम पर इस पर योजना की देख रेख और निरिक्षन किया समय है तयार खुल गया है सुखत धविश्य का द्वार आउ तुछे आगे बढ़े और ले जले गोवा को नई उजाईयों के पार